आज के हमारा जो प्रैक्टिकल है वो है डाइकोट रूट का प्रैक्टिकल डाइकोट रूट के लिए आपके पास में रूट सेम्पल आप संफ्लावर का ले सकते हैं उसके बाद में आपको ग्लिसरीन सेफ्रिनी और आपके पास में जो भी ब्रस है स्लाइड है नीडल है और कि फोर सिप वगरस रिक्वार्मेंट अप लेके रखें सबसे पहले आप लोग आपके पास और इसनल रूट ला सकते हैं उसका इस्तमाल भी आप ले सकते हैं अब आप लेने के बादे में आप fresh blood की मदद से अब TS ले जब TS आप लेते हैं तो कोशिस करें अगर प्रिजफर सेंपल हैं तो आप Four six का इस्तमाल करें अगर फ्रेश रूट अगर अवलेबल हैं तो अपने हाथ सी प्रोपर तरिके से होल्डिंग करके आप टीएस लें ट्राइ करें कि आप जो ब्लेड का इस्तमाल करेंगे वह एकदम फ्रेश होगी और आपके टीएस एकदम थिनेस्ट होनी चाहिए जितनी थिन आपकी टीएस होगी उतना बढ़ी आपका रिजल्ट आएगा उसके बाद में आप लिड़ोडर्मी पैरिसाइकल एकसेक्टरा उससब स्टीन हो सके जब तक वह स्टीन हो तब तक आप स्लाइड प्रिप्रिपार करें अब स्लाइड ले उस पे ग्लिसरीन या वाटर का इस्तेमाल करें अब सेफ्रिन से आप अपने टीएस को ब्रस की मदद से निकाले हम यह पे जुगार करके निकाल रहे हम फाइनली आप उसको गर्सकोड प्लेस करतें अब आप यहाज करतें रही हैं आपके पास जो गवर स्लीफ हैं को पिए कवर है एक्स्ट्रा ग्लिस्री नगर है तो आप उसको वाश कर लीजिए हमने स्क्रीन पे देखो स्लाइड प्रिपेर करके और को दिखा रखकी साइड के अंदर ओके अब आप क्या करें फाइनली आप अपने माइक्रोस्कोप करें लाइट सेट करें 10x माइक्रोस्कोप को करने ताकि आप टीएस की जो पूरी लेर आप अबज़र कर पाएं उसकी अप पूरा घुमा के अबज़र करें हो सकता आपका टीएस डंक से ना हो हो सकता आपका टीएस के इंदर जो सैल्स हैं वो लेर तूट गई हो ऐसा बहुत सारी पॉसिपलिटी आपको देखने को मिल प्रोपर आपको दिखा रहा है अगर आपको वीडियो अच्छा लगा ओ तो चैनल को लाइक करें सेव कर सबस्क्राइब करना ना भूले आपका प्यार हमारे सत्व बना रहेगा हम लगातार आपको सारे अन्टाबे के वीडियो और पूरे लेप के वीडियो देने वाले से लिए सब्सक्राइब करना ना भूले जै हिन जै भारत